नमस्ते, स्वागत है आपका StartupYogis में। और ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि ये वीडियो मुझे भी बहुत हेल्प करता है और ये वीडियो आपको भी हेल्प करेगा। यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे business model generation, यानी business model को जो है कोई भी business जो होता है वो किस तरीके से काम करता है, किस चीज़ पे उसको फैक्टर होता है, किस फैक्टर्स पे डिपेंड करता है जब आप कोई भी business को डेवलप करोगे। तो ये बुक है आपका business model generation, बहुत ही अच्छा बुक है। इट्स बेसिकली हैंडबुक जो आपको स्टडी करना चाहिए अगर आप business शुरू कर रहे हैं, स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं, किसी एग्जिस्टिंग मार्केट में business शुरू कर रहे हैं या कोई नया मार्केट आप तैयार कर रहे हैं, क्योंकि अलग-अलग तरीके के मार्केट होते हैं। आपका प्रोडक्ट, कोई भी अगर प्रोडक्ट होता है उसको अलग-अलग तरीके से आपको सेल करना पड़ता है। तो ये होता है basically, this is how it works. तो अभी हम लोग डिस्कस करेंगे ये जो आपका जो चार्ट है, ये कैनवास है, इसको आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। ये ऐसा होता है कि जब भी आप अपने business को ग्रो कर रहे हैं, अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं, ऑलरेडी आपके पास प्रोडक्ट है या ऑलरेडी आप एक कोई प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, एग्जिस्टिंग मार्केट में हैं, अपने एक business को ग्रो करना चाहते हैं, एक्सपैंड करना चाहते हैं, तो ये जो प्रोसेस है this will definitely help you out. जब भी आप अपने business को और भी डेवलप करना चाहते हैं, उसको ग्रो करना चाहते हैं, एक्सपैंड करना चाहते हैं, इवेंट की अगर आप शुरू करना चाहते हैं, तो यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं, मैं यहाँ पे थोड़ा सा जूम इन करूँगा। यहाँ पे कुछ कुछ आप देखोगे कि यहाँ पे आपका की पार्टनर्स हैं, अलग अलग आपके सेक्शंस हैं। यहाँ पे जैसे हो जाता है की पार्टनर्स हो जाते हैं, की एक्टिविटीज़ हो जाता है, value proposition, customer relationships, I hope आपको दिखाई दे रहा है तो मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। कस्टमर रिलेशनशिप, कस्टमर सेगमेंट हो जाता है, चैनल्स हो जाता है, रेवेन्यू स्ट्रीम्स हो जाते हैं, कॉस्ट स्ट्रक्चर, कॉस्ट स्ट्रक्चर हो जाता है, की रिसोर्सेज हो जाते हैं। तो मैं एक आपको एक ओवरव्यू दे दूंगा। तो ये चीज़ जो है, ये टेम्पलेट जो है आप इजीली ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं, इसका लिंक मैं दे दूंगा। आप इसको आप एक पेपर में या अपने कोई भी घर में अगर वाइट बोर्ड है वहाँ पे आप डाल सकते हैं, या कोई भी पेपर पे आप लिख के इसको ऑन अ वीकली बेसिस जैसे आप अपने business को ग्रो कर रहे हैं इसको आप इस्तेमाल कर पाएंगे, ताकि आपको ये एक क्लैरिटी मिल जाएगी। क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि हम सोचते रहते हैं, हम हमारे सामने अगर वो लिखा हुआ रहता है तो हमें बहुत ज़्यादा क्लैरिटी मिलती है, हम उसको एनालाइज कर पाते हैं कि हाँ यहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है, यहाँ पे जो business है whether it is worth doing और नॉट, और इसको अगर करते हैं तो कैसे इसको ग्रो करेंगे, कैसे इसको मूव करेंगे। तो यहाँ पे अलग-अलग सेगमेंट देखते हैं, तो एक-एक सेगमेंट मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो सबसे पहला आ जाता है, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि आपको फॉर एग्जांपल अगर मैं किसी business का एनालिसिस करूँगा तो एनालिसिस इस तरीके से होता है। जैसे कि अगर आपका की पार्टनर होता है तो आपका की पार्टनर कौन है जिसके साथ आप business करेंगे। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपका एग्जांपल दिया हुआ है, ये फील्ड अप है, गूगल आपका स्ट्रैटेजिक पार्टनर है, फेसबुक है, प्रेस्टा शॉप है। की एक्टिविटीज़ क्या है, मतलब आप अपने business में कौन से एक्टिविटीज़ करते हैं, क्रिएशन, प्रमोशन, रिपोर्टिंग, ऑप्टिमाइजेशन, और कौन-कौन से की रिसोर्सेज हैं जो ज़रूरी है आपके business को चलाने के लिए, ग्रो करने के लिए और रेवेन्यू जनरेट करने के लिए। Employees, digital marketing tools, automated reporting algorithm. Value proposition क्या है? वैल्यू प्रोपोजिशन का मतलब होता है कि आप क्या ऑफर कर रहे हो, क्या प्रोवाइड कर रहे हो, क्या प्रोडक्ट है, क्या सर्विस है जिसको आपका जो उपभोक्ता है, आपका जो कस्टमर है, उसको लेने से उसको फ़ायदा होगा। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, 360 degree marketing agency, search, S E O, S M, S E M, S M M, email marketing, search engine optimization, email business जो भी है। सो बेसिकली ये डिजिटल मार्केटिंग कंपनी का एक वैल्यू प्रोपोजिशन यानी business model canvas है। इसका रेवेन्यू स्ट्रीम क्या है, कहाँ से पैसा कमाता है, fixed monthly charge per user. Cost structure क्या है, मतलब इसका खर्चा कहाँ होता है, स्टाफ का cost, operating expenses, other expenses, partner, marketing, HR cost.
कस्टमर रिलेशनशिप मतलब किस तरीके से वो कस्टमर के साथ रिलेशन कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें हैं। कस्टमर सेगमेंट कौन है, कस्टमर सेगमेंट का मतलब होता है कि आपके कौन कस्टमर है। कस्टमर तो कोई ऐसा नहीं आपको लिखना है कि कोई भी मेरा कस्टमर है, यहाँ पे आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा एज 18 टू 24। यहाँ पे जैसे हमारे चैनल में जो मैक्सिमम व्यूअर्स होते हैं वो मेल होते हैं, अराउंड 95% आर मेल्स। उनका एज ग्रुप जो होता है दैट इज़ twenty four, uh, eighteen to thirty five. तो मुझे पता है, तो उसी हिसाब से मैं कंटेंट को तैयार करता हूँ ताकि आपको भी फ़ायदा मिले। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा and this is how you can easily develop your business model. यहाँ पे जब आप इसको सही तरीके से लिखेंगे आपको पता चलेगा अच्छा इस जगह पर मुझे थोड़ा सा फोकस करना चाहिए, की पार्टनर्स में, रेवेन्यू स्ट्रीम्स में, वैल्यू प्रोपोजिशन में, की एक्टिविटीज़ में, तो आपको एक क्लैरिटी मिल जाती है। क्योंकि आपका जो business होता है it's like solving a puzzle, it's playing a game. अगर आप उसको अच्छे तरीके से प्लान्ड वे में अगर करते हैं तो आप इजीली उसको कॉन्कर कर सकते हैं, और अगर कोई भी फेलियर होता है उसको आप ओवरकम करके अपने business को ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सीक्वेंस ये फॉलो करना पड़ेगा कि आपको ये जो है मतलब सारा जो है सारा जो टेबल है वो एक साथ नहीं भरना है, आपको आराम से मतलब अलग-अलग तरीके से मतलब एक सीक्वेंस में फॉलो करना है। सीक्वेंस मतलब क्या होता है कि यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे कस्टमर सेगमेंट यहाँ पे भरना है। कस्टमर सेगमेंट भरने का मतलब होता है कि आपको सबसे पहले ये डिफाइन करना है कि आपका कस्टमर कौन है। तो यहाँ पे जैसे आप देख पा रहे हैं कि जब भी आप अपने business को ग्रो करेंगे या आप जब इसको फिल आउट करेंगे तो यहाँ पे आपका क्या हो जाता है, कस्टमर सेगमेंट आपको सबसे पहले डिफाइन करना पड़ेगा। कस्टमर सेगमेंट का मतलब होता है कि आप किसके लिए, आपका कस्टमर कौन है, आप किसको सेल करना चाहते हैं, वो क्या है, और उसको डिफाइन करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल अगर आप बता दें कि मेरा जो है 18 टू 24 है, मेल है, ठीक है, आपका उसके पास एक मोबाइल होना चाहिए, फॉर एग्जांपल उसके पास स्मार्टफोन होना चाहिए, उसके पास नेट बैंकिंग की सुविधा होना चाहिए ताकि हमारा जो प्रोडक्ट है वो नेट बैंकिंग के माध्यम से वो परचेज़ कर सके, और सारा जो डिटेल्स है आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। अगर फॉर एग्जांपल अगर आप गंजेपन का कोई भी एक नुस्खा या कोई भी केमिकल अगर सेल करते हैं तो आपको ये देना पड़ेगा कि आदमी जो होता है वो बॉल कब से शुरू होता है। टिपिकली वो 28 साल से लेके आपका अराउंड 62 तक आपका बॉल्डिंग का जो होता है, टकला वाला जो है वो फील आप उसको आता है। और उसका वो चाह होता है कि इस एरिया में कि जब 28 साल का उम्र है, थोड़ा बहुत पैसा कमा लेता है बंदा, पैसा होता है खर्चा करने के लिए, उसके पास आपका एज ग्रुप, तो उसी हिसाब से आप टारगेट कर सकते हो कि मेरा कस्टमर कौन है। उसके बाद कस्टमर सेगमेंट आपने जब डिफाइन कर लिया, उसके बाद आपको डिफाइन करना पड़ेगा वैल्यू प्रोपोजिशन। यहाँ पे आपको वैल्यू प्रोपोजिशन जो है वो आपको डिफाइन करना पड़ेगा। वैल्यू प्रोपोजिशन का मतलब होता है कि आप क्या डिलीवर करोगे। जैसे मैंने अभी बात किया गंजेपन का, तो यानी यहाँ पे आप एक फॉर एग्जांपल गंजेपन का आप आइदर विग सेल कर रहे हो या कोई ऐसा चीज़ सेल कर रहे हो जो इस कस्टमर सेगमेंट को चाहिए होगा, इस कस्टमर सेगमेंट को चाहिए होगा, तो वो चीज़ आपको वैल्यू प्रोपोजिशन जो है वो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आप गंजा गंजा गंजापन का जो होता है वो आप सेल कर रहे हैं, अगर आप विग सेल कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप अगर कोई सर्विस आप प्रोवाइड कर रहे हैं, आप कोई आपका प्रोडक्ट जो है वो आपका सेल कर रहे हैं, तो वो आपको एक्सटेंसिवली यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा ये प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट है, दो प्रोडक्ट भी हो सकता है, दस प्रोडक्ट भी हो सकता है, वो कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। पर यहाँ पे ये सेकेंड स्टेज में आपको इसको लिखना पड़ेगा।
उसके बाद ये फिल आउट करने के बाद आप लिखेंगे चैनल्स। चैनल्स का मतलब होता है किसके माध्यम से आप उसको सेल करेंगे। आप अमेज़ोन से सेल करेंगे, फ्लिपकार्ट से सेल करेंगे, अपने वेबसाइट से सेल करेंगे, यूट्यूब के माध्यम से सेल करेंगे, आप किस तरीके से सेल करेंगे वो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। दुकान से सेल करेंगे, डिस्ट्रीब्यूटर के माध्यम से सेल करेंगे, रिटेलर के माध्यम से सेल करेंगे, वो चैनल जितने भी सारे चैनल्स आपके दिमाग में आते हैं, आप जो आपके पास है, आपके विजन में है, वो आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। चैनल्स मेंशन करने के बाद फिर आपको लिखना पड़ेगा कि कस्टमर का रिलेशनशिप आपको कैसे करना है। फॉर एग्जांपल अगर आप फेसबुक यूज़ करते हैं तो फेसबुक को आप कॉल करते हैं क्या मुझे फेसबुक करना सिखाओ? नहीं, आप खुद ही सीख जाते हैं, तो वो आपका सेल्फ सर्विस होता है। फिर अगर ये होता है कि आप जैसे कोई अगर लोहा परचेज़ करना चाहते हैं, टाटा का लोहा लेना चाहते हैं, तो टाटा कंपनी के फैक्ट्री में जाके थोड़ी आप लेते हैं, आप किसी डीलर के पास जाते हैं उससे लेते हैं। तो यानी टाटा जो है वो मार्केटिंग करता है, पर आप लेते कहाँ से? आप डिस्ट्रीब्यूटर से लेते हैं या जो लोकल का जो दुकानदार है, डीलर है, वहाँ से परचेज़ करते हैं। गाड़ी का भी सेम है। तो यहाँ पर आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि आपका जो कस्टमर रिलेशनशिप है वो आपका डायरेक्ट कस्टमर रिलेशनशिप है, यानी कि आप डायरेक्ट टू कस्टमर सेल कर रहे हैं, या बी टू बी है, यानी आप डिस्ट्रीब्यूटर के माध्यम से सेल कर रहे हैं, बी टू सी है। तो वो आपको सबसे पहले डिसाइड करना पड़ेगा कि आपका जो कस्टमर का रिलेशनशिप है वो कैसा है, किस तरीके से है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। उसके बाद ये फिल आउट करने के बाद हम नेक्स्ट जाएंगे कि हमारा रेवेन्यू स्ट्रीम क्या है, हम कहाँ से पैसा कमाएंगे। अगर आप लोहा बेचते हैं तो जितना आपका वॉल्यूम ज़्यादा से ज़्यादा लोहा बिक्री होगा उतना पैसा आएगा। अगर आप फॉर एग्जांपल यूट्यूब में आप वीडियोस भैया बना के सेल करते हैं या यूट्यूब यूट्यूब में यूट्यूबर हैं, तो वहाँ पे आपका पैसा कहाँ से आता है? एडवर्टाइजमेंट से आता है। अगर आप यूट्यूब के माध्यम से कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस सेल करते हैं तो कहाँ से आता है? आपके वेबसाइट से आता है। अमेज़न में अगर कोई सामान बेचते हैं तो कहाँ से पैसा आता है? अमेज़न से आता है। तो यहाँ पे आपको रेवेन्यू स्ट्रीम सारे लिखने पड़ेंगे कि कहाँ से आपका पैसा आएगा, किस तरीके से आपका जो business है, क्योंकि यहाँ पे हम क्या करें, business model, business model यानी business कहाँ से काम करेगा, कैसे काम करेगा और उसका रेवेन्यू जो है वो पैसा कहाँ से कमाएगा आपका business, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे रेवेन्यू स्ट्रीम हम सबसे पहले डिसाइड करेंगे कहाँ से पैसा आएगा। अगर आप अपने वेबसाइट से सेल कर रहे हैं, अमेज़न से सेल कर रहे हैं, फ्लिपकार्ट से सेल कर रहे हैं, वो चीज़ आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। उसके बाद आप डिसाइड करेंगे कि अच्छा इस यहाँ पे तो रेवेन्यू स्ट्रीम हमने तो समझ लिया, फिर इसके की रिसोर्सेज क्या हैं इस business को शुरू करने के लिए, चलाने के लिए और इसको ग्रो करने के लिए मुझे क्या क्या चाहिए। मुझे एम्प्लॉय चाहिए। अगर आप फॉर एग्जांपल टाटा का लोहा बेच रहे हैं तो फिर आपके पास क्या होना चाहिए? वेयर हाउस होना चाहिए, फैक्ट्री होना चाहिए, आयरन ओर होना चाहिए, फिर आपके पास मशीनरी होनी चाहिए, मशीनरी चलाने के लिए एम्प्लॉयज़ होने चाहिए, टेक्नोलॉजी होनी चाहिए, फिर उसके लिए आपके पास कोयला होना चाहिए, रास्ते होने चाहिए, डंपर होना चाहिए। तो ऐसे सारे जो की रिसोर्सेज है उस business को चलाने के लिए, उस सर्विस या प्रोडक्ट को बनाने के लिए, अपने कस्टमर तक पहुँचाने के लिए, वो सारी चीज़ आपको जो है वो की रिसोर्सेज में यहाँ पे पुटअप करना पड़ेगा, which is very simple and easy. और यहाँ पे आपको ये चीज़ यही चीज़ मेंशन करना पड़ेगा जो आपके business के लिए मैंडेटरी है। ऐसा नहीं है कि मुझे लैम्बोर्गिनी चाहिए। अगर आप लोहा बेच रहे हैं तो लैम्बोर्गिनी के साथ हाँ ठीक है, आपको अच्छा लगेगा चलाने में, दुकान तक जाने में, पर वो आपको चाहिए, रियली चाहिए? नहीं। आप बस में भी जा सकते हैं, ऑटो में भी जा सकते हैं, पैदल भी जा सकते हैं। तो ऐसे की रिसोर्सेज को आपको मेंशन करना है जिसके अलावा आपका business जो है वो चलेगा नहीं। फिर हम बात करें कि की एक्टिविटीज़, फॉर एग्जांपल जैसे मैंने कहा है कि टाटा का लोहा आप बेच रहे हैं तो आपके पास ट्रांसपोर्टेशन के लिए Transportation is a key activity, iron ore को एक्वायर करना इज़ अ की एक्टिविटी, फिर मार्केटिंग करना is a key activity, customer relation तैयार करना की एक्टिविटी है, डिस्ट्रीब्यूटर अपॉइंट करना की एक्टिविटी है। तो ऐसे कुछ एक्टिविटीज़ जिसके माध्यम से आप जो प्रोडक्ट और सर्विस है उसको जनरेट कर पाएंगे। ये आपका जो होता है, जैसे फॉर एग्जांपल आप सब घर में खाना बनाना चाहते हैं तो ये आप दुकान से सब्ज़ी लेके आते हैं, वो है की रिसोर्सेज, और जो एक्टिविटीज़ है यानी सब्ज़ी काटना, सब्ज़ी धोना, सब्ज़ी पकाना, सब्ज़ी को परोसना और सब्ज़ी अगर बच जाए तो उसको सही तरीके से सजा मतलब फ्रिज में रखना, तो वो हो जाते हैं की एक्टिविटीज़। तो ये चीज़ आपको सारा मेंशन करना पड़ेगा। और उसके बाद आपको यहाँ पे डिसाइड करना पड़ेगा कि ना यहाँ पे अगर जैसे मैंने कहा कि लोहा बेचने वाले हैं तो यहाँ पे की पार्टनर्स कौन है, आपको डिस्ट्रीब्यूटर चाहिए, डीलर चाहिए, कस्टमर चाहिए, ठीक है। आपको दूसरे जो कंस्ट्रक्शन कंपनीज है उनके साथ पार्टनरशिप करना पड़ेगा ताकि वो आपसे डायरेक्टली आपका जो माल है वो परचेज़ करें। आपको मिडिल मैन को लेना पड़ेगा। तो ऐसे सारे जो पार्टनर्स हैं जिसके साथ आप business कर सकते हैं, इनके अलावा भी business होगा पर इनको अगर लेके चलेंगे तो आपका business जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा आपका जो ग्रो होने वाला है। तो यहाँ पे आपको ये मेंशन करना पड़ेगा। और उसके बाद आ जाता है कि आपका यहाँ पे मोटा मोटी आपको मतलब ये जो सफ़र हमने देखा one two three four five six, ये सफ़र जो हमने देखा हुआ है यहाँ पे देखने के बाद आपको पता चल गया है अच्छा बहुत बढ़िया है। और उसके बाद आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि ये जो पूरा एंटरप्राइज़ है इसको चलाने के लिए मुझे कितना खर्चा करना पड़ेगा, यानी इस business को चलाने के लिए कॉस्ट स्ट्रक्चर यानी खर्चा कहाँ पे होने वाला है, ये सबसे लास्ट में आप जाके डिसाइड करेंगे। की रोज रिसोर्सेज में अगर एम्प्लॉयज़ हो जाते हैं तो एम्प्लॉय कॉस्ट, फैक्ट्री कॉस्ट, कच्चे माल का cost, variable cost, marketing cost, sales cost, फिर अगर आपका लीगल का खर्चा होता है लीगल का कॉस्ट, सारे जो खर्चे होते हैं वो आपको यहाँ पे कॉस्ट स्ट्रक्चर में लिखना पड़ेगा। और उसके बाद आप देखेंगे, आप जब इस पेज को जब आप बना के आप अपना जो भी इनपुट है वो डालेंगे इसमें, तब आपको पता चलेगा अच्छा ये जो business है इस business में दम है या नहीं। और अगर आपको कोई भी चेंजेस करना पड़ेगा तो उसी तरीके से आप इसको चेंजेस करके फिर आप आगे बढ़ सकते हैं। ये जो business model canvas जो है वो आपको क्लैरिटी देता है कि कैसे आपका business अभी कहाँ पे है, कैसे आपका business पैसा कमाएगा, कैसे आपका business चलेगा, कौन से एक्टिविटीज़ करने हैं, कौन सा पार्टनर है, कस्टमर रिलेशन कैसे तैयार करना है, आप प्रोडक्ट क्या सेल कर रहे हैं, आपका की प्रोपोजिशन क्या है, कौन आपका कस्टमर है, रेवेन्यू कहाँ से आएगा और खर्चा कहाँ से होता है। तो आपके पूरे हर एक कोई business का ये एक आपका बॉटम लाइन है, फाउंडेशन है, इसके ऊपर ही हर एक business खड़ा होता है। तो कोई भी business का भी आप business model canvas generation कर सकते हैं, पर अपने business का ऐसे आप ज़रूर कर सकते हैं जो आपको मदद करेगा एक क्लैरिटी मिलने में कि हाँ ऐसे मेरा business चलेगा। और यह week week on week basis कर सकते हैं, मंथ ऑन मंथ बेसिस करते हैं, जैसे आप अपने business को ग्रो कर रहे हैं, जैसे आप अपने business को ग्रूम कर रहे हैं, बना रहे हैं, ये आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा, क्योंकि इसने मुझे हेल्प किया है एंड I hope ये आपको भी हेल्प करेगा।